आज जिस पसनालिटी की में बात करूँगे इनकी मदर फिल्म इंडास्ट्री के गुजरे जमाने की बड़ी आक्ट्रिस रह चुकी है इन्होंने खुद ने अक्षे कुमार के साथ काम किया है दस साल इंडस्ट्री में आक्टिव रही और इस दौरान पाँच फिल्मों में इन्होंने काम किया अपनी फिल्मों से तो नहीं लेकिन अपने करियर के टाइम पर एक ऐसी कॉंट्रुवर्सी इन्होंने खड़ी की जिसने पूरी इंडस्ट्री को हिला कर रख दिया था ने शायद ही सुनी होंगी कब साब्या ने इंडस्ट्री के पहले सूपर स्टार राजेश खना पर रेप का इल्जाम लगा दिया क्यूं साब्या की मदर उसे एक सूपर स्टार के साथ बेचना चाहती थी सेटल करना चाहती थी और कैसे दस सालों में पांच फिल्मे करने वाली साब्या आज बिता रही है अपने जिन्दगी साब्या की कहानी में शुरू करूँ उससे पहले उनकी मदर का इंट्रोडक्शन आपको देना चाहोंगी साब्या की मदर का नाम था अमीता जो फिल्म इंडस्ट्री में बड़ी आक्ट्रिस थी तकरीबन पचास फिल्मों में काम कर चुकी थी जिसमें से एक फिल्म थी शमी कपूर के साथ तुम सा नहीं देखा अमिता ने फिल्म इंडस्ट्री में काम तो किया, लेकिन उनका करियर उस तरह से टेक ओफ नहीं हो पाया, जैसा वो चाहती थी, वो lead actress या mainstream actress नहीं बन पाई एक टाइम पर जब अमिता की फिल्में चलनी बंद हो गई तो अमिता ने शादी कर ली, जिस शक्स से अमिता ने शादी की थी, वो already married था और दो बच्चों का पिता था, क्या आप जानते हैं कि अमिता ने किस आदमी से शादी की थी, ये और कोई नहीं, बलकि कामरान खान थे जो एक फिल्मेकर थे, जो फारा खान और साजद खान के पिता थे, जी हाँ, फारा और साजद के पिता की दूसरी शादी, आक्ट्रस अमिता से ही हुई थी, और इसी शादी से अमिता ने साबिया को पैदा किया, यानि कि हम कह सकते हैं कि साबिया जो है, फारा और साजद की सौतेली बेहन है शादी के बाद अमीता तो इंडस्ट्री से दूर हो गई लेकिन अमीता चाहती थी कि उनकी बेटी जब बड़ी हो तो वो भी फिल्म इंडस्ट्री में ही काम करे अपनी बेटी को फिल्म इंडस्ट्री में लाँच करने के लिए अमिता इतनी जादा passionate थी कि बेटी जैसे ही बड़ी दिखने लग गई एडल्ट दिखने लगई बेटी को इंडस्ट्री में launch कर दिया 15 साल की उम्र में साबिया को फिल्म इंडस्ट्री में काम कराना शुरू कर दिया अमिता ने और इसमें से एक फिल्म साबिया ने की थी अनुखा रिष्टा इस फिल्म में सूपर स्टार राजेश खन्ना थे स्मिता पाटीन भी फिल्म का हिस्सा थी 1986 में ये फिल्म आई थी आपको बता दे कि ये वो थाइन था जब राजेश खन्ना की जिन्दगी के बारे में सबको पता चल गया था कि अब उनकी वो स्टार्डम नहीं रही है उनका ढलता समय है और उनकी पर्सनल लाइफ में भी प्रॉब्लम से उनके एक्स्ट्रामेरिटल अफ़ेर्स ये सारी चीज़े मीडिया में आ चुकी थी राजेश खन्ना कम बजट की फिल्मे कर रहे थे और ये फिल्म भी वैसी ही फिल्म थी लेकिन इस फिल्म के बाद साबिया ने और उसकी मदर ने राजेश खन्ना पर गंभीर आरोफ लगाए साबिया की मदर ने कहा कि राजेश खना ने फिल्म की शूटिंग के दौरान सेट पर मेरी बेटी को गलत तरीके से चुणने की कोशिश की, मेरी बेटी का रेप करने की कोशिश की जब साबिया की मदर अमीता ने ये सारी बात मीडिया में बताई तो अगले दिन सभी न्यूस पेपर की हैडलाइन्स यही थी हाला कि इंडस्ट्री वाले शौक रहे गए ये सुनकर कि राजेश करना अब और कितना गिरेंगे क्या क्या करेंगे वो डिंपल को छोड़ चुके हैं टीनमुनीं के साथ उनका फैर था और फिनैंशल क्रंच से भी गुजर रहे थे और इंडस्ट्री में उनके जगड़ी भी चल रहे थे राजेश करना के खिलाफ कहीं लोग बोल रहे थे ये वो लोग थे जो राजेश करना के स्टार्डम से जलते थे वहीं जो लोग राजेश करना को अच्छे से जानते थे वो ये जानते थे ये कुछ भी कर सकता है लेकिन ये ऐसा नहीं है कि रेप करेगा या किसी को गलत तरीके से चुएगा इसकी नियत ऐसी है राजेश खना करेंगे तो डाइरेक्ट अफैर करेंगे खुले आम जीते हैं वो उन्होंने जब टीना मुनीम के साथ भी अफैर किया तो वो खुले आम किया तो ऐसे में साबिया के साथ इस तरह की हरकत राजेश खना क्यू करेंगे किसी को भी ये बात गले नहीं उत्री थी लेकिन राजेश खना की अच्छीका सी बदनामी इस बात ने कर दी थी क्योंकि जब बच्ची की माँ खुद मीडिया में आकर कह रही है कि सेट पर राजेश खना मेरी बेटी को बुरी तरह देखते थे और गलत तरह से छूते थे 15 साल की वो बच्ची थी नाबालिक लड़की का रेप करने का इलजाम राजेश खना पर लग चुका था और मीडिया अब राजेश खना को कॉल कर रहा था कि उनका क्या कहना है इस मामने में तब राजेश खना ने एक स्टेटमेंट देते हुए जो कुछ कहा था उसने सब को हिला दिया था राजेश खना ने दावा किया कि एक बार अमिता उसकी बेटी साभया को लेकर मेरे ओफिस आई और अमिता ने सीधे सीधे अपनी बेटी को मुझे ओफर कर दिया और तब राजेश खना ने उन दोनों को धक्के मार कर वहां से बाहर निकाल दिया था क्योंकि एतनी घडिया हरकत अमीता ने राजेश खना के सामने की थी इसलिए राजेश खना को इस बात से गुस्सा आया और जब राजेश खना ने इन दोनों को आफिस से निकाला तो बाह के लिए कहा राजेश खना बड़े सूपर स्टार थे साभिया इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहती थी और ये बात सही तब प्रूव हो गई जब मीडिया में तो माबेटी ने बहुत कुछ बोला बट पुलिस कंप्लेंड नहीं की इस इंसिडेंट के बाद साभिया जैसी फिल्मे की, जो फिल्मे B-grade फिल्मे थी, साभिया के पास option नहीं था, कोई भी बड़ा filmmaker अब उन्ने अपनी फिल्म में नहीं लेना चाहता था इसलिए वो B-grade फिल्मों की लीड आक्ट्रेस बन रही थी, बट ये करके वो खुश नहीं थी, वो मेंस्ट्रिम सिनेमा मे काम करना चाहती थी तो उन्होंने फिर से इंडस्ट्री वालों से काम मांगना शुरू किया अब इंडस्ट्री वाले उन्हें लीड अक्टरिस का रोल नहीं दे रहे थे गाजश खना पर जिसने रेप का इलजाम लगाया उससे प्रोड्यूसर्स दूर भाग रहे थे इसलिए लोगों ने कहा कि अगर काम करना है चोटा मोटा रोल दे सकते हैं लेड हिरो इनका रोल तो नहीं दे सकते हैं यही कारण है कि आगे चलकर साबिया ने कुछ फिल्मे तो की जो बड़ी फिल्मे थी लेकिन उनमें उनके रोल्स छोटे ही थे जिसमें से खिलाडी ये चंद फिल्मे थी एर 95-96 तक साबिया इंडस्ट्री में आक्टिव रही और उसके बाद कहीं गायब ही हो गई इंडस्ट्री ने उन्हें काम ही नहीं दिया उनके पास ऑप्शन नहीं था इस इंडस्ट्री को छोड़कर उन्हें नया काम ठूणना पड़ा कहा जाता है कि इंडस्ट्री को छोड़ने के बाद साबिया ने गल्फ कंट्री की किसी एरलाइन्स में काम करना शुरू किया और कुछ समय तक as a jewelry designer भी वो active रही आज साबिया और उनकी मदर अमीता दोनों ही इस इंडस्ट्री से दूर है वो कहा है किस हाल में है ये किसी को नहीं पता बठा जब तक इंडस्ट्री में active थी तब साबिया ने राजिश करना वाले इस मुद्दे से सभी को हिला कर रख दिया था झाल